मर्यादाओं पर चलकर बने मर्यादा पुरुषोत्तम। आइए इस ओर बढ़ाएँ एक कदम। वर्तमान समय पुरुषोत्तम मास चल रहा है और हम सभी ब्राह्मण कुलभूषण भाई बहनें कितने भाग्यशाली हैं जो करोड़ों में से कोई न कोई रूप में परमात्मा ने हमें चुना है। कभी सोचा भी नहीं था स्वप्न में कि भगवान भी शिक्षक बनकर पढ़ाएँगे, पिता के रूप में पालना देंगे और माँ के रूप में रोज ज्ञान के भोजन को नए नए तरीके से तैयार करके हम बच्चों को खिलाएँगे। माँ के उस आंचल में इस तमो प्रधान दुनिया की धूप से बच करके खुशी आनंद में अपने जीवन को बिताएँगे। बाबा ने इसी आनंद में जीवन को कंटिन्यूअस रखने के लिए, अतीन्द्रिय सुख में जीवन बनाने के लिए हमें मर्यादाओं के तरफ़ इशारा दिया है। और वही मर्यादा रिमाइंड कराते हैं बाबा रोज की वाणी के थ्रू। इसी सिलसिले में आज बाबा ने कहा है, तुम्हें मर्यादा का पालन करना है, बाकी सब भले बगुले हैं। बाकी सबके संग दोष से अपने आप को बचाओ। किसी के संस्कारों के प्रभाव में आकर के गुस्सा करना, चोरी करना, बुरा काम करना, ये सभी महापाप है। कितनी गहराई से आज की वाणी में हमें ये श्रीमत मिल रही है। महापाप है। किसी के अवगुण देखना भी महापाप है। बिना पूछे कुछ उठा लेना भी महापाप है, क्योंकि उसके कारण किसी के संकल्प विकल्प चलेंगे, किसी कार्य व्यवस्था में बाधाएँ आएँगी। उसके लिए बाबा ने कहा है, मर्यादा है, आप अपनी जाँच करो। जज योर सेल्फ। अज्ञान काल में बहुत समय अपनी बुद्धि का उपयोग दूसरे के जजमेंट के लिए लगाया। आज भी अज्ञानता में मनुष्य अपना बहुत समय, वो ठीक नहीं है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए, उसे ऐसा नहीं सोचना चाहिए, दूसरों के बारे में ही चिंतन कर रहा हर व्यक्ति। कोई बड़ों के बारे में, कोई छोटों के बारे में, कोई पड़ोसी के बारे में, कोई अपने बारे में, कुछ न कुछ, लेकिन स्वयं के बारे में चिंतन की कला स्वयं भगवान ने हमें सिखाई, शिव बाबा ने हमें सिखाई, विश्व कल्याणकारी भगवान ने हमें सिखाई। इसलिए निरंतर आत्म विश्लेषण, आत्म चेकिंग और आत्म परिवर्तन की यात्रा में अग्रसर रहे। अपने आत्मदीपक की जब लौ जलती जाएगी तो उस प्रकाश के तले दूसरों में परिवर्तन अपने आप आ जाएगा। तो हमारी मर्यादा है, जैसे हम फ्लाइट में बैठते हैं तो हमें बार बार अनाउंसमेंट सुनने को मिलती है, बेल्ट बाँध लीजिए।
फ्लाइट उतरने वाला होता है तो, और फ्लाइट ऊपर चढ़ने वाला होता है तो। तो अभी ऊपर की ओर हम जा रहे हैं, हमारे उड़ती कला का समय है, तो हमें अपनी सेफ्टी फर्स्ट, अपनी जांच करते रहेंगे निरंतर, तब हम आत्मविश्लेषण कर सकेंगे मुझे कहाँ कहाँ बदलने की जरूरत है। दूसरे जो कर रहे हैं एक्यूरेट कर रहे हैं, बदलना मुझे है और मुझे देखकर औरों में भी परिवर्तन आएगा, क्योंकि बाबा ने कहा तुम हो लाइट हाउस और माइट हाउस, तुम दूसरों को रास्ता दिखाने वाले हो अपने दिव्य कर्म से। तो हम बच्चों की ये मर्यादा है कि हम अपने ऊपर ध्यान अधिक से अधिक बढ़ाएं। बहुत बहुत शुभकामनाएं बाबा की शक्तियों के तले पलने फूलने की। हम बच्चों को बहुत बहुत बधाई। ओम शांति।